नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel grip knowledge में। दोस्तों, आज से आप लोगों की हिंदी की क्लास शुरू होने जा रही है। हिंदी में हम लोग टॉपिक वाइज केवल वही सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को पढ़ेंगे जो परीक्षाओं में कई बार पूछे गए हैं। शुरू करने से पहले दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए करिए। तो दोस्तों, आज हम हिंदी वर्णमाला से पूछे गए सभी प्रश्नों को पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, शा शा सा, हा। अगला प्रश्न है दोस्तों, हिंदी के जिन वर्ण हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्गों को कहते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, आघोष कहते हैं। अगला प्रश्न है, या रा ला वा व्यंजन को कहते हैं। तो इसको जो है अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। ऑप्शन बी सही होगा दोस्तों इसका। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से ओष्ठ ध्वनि कौन सी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, फा है। अगला प्रश्न है, वॉवेल को हिंदी में कहते हैं। वॉवेल को हिंदी में स्वर कहते हैं दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, जिन शब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? तो इसका सही ऑप्शन होगा दोस्तों ऑप्शन डी, आकारांत कहते हैं। अगला प्रश्न है, कौन स्वर नहीं है? इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों option number option number D, बा जो है स्वर नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण घोष है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, दा जो है वो घोष है। अगला प्रश्न है, भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, वर्ण को कहते हैं सबसे छोटी इकाई। याद रखिएगा दोस्तों। वर्णमाला किसे कहते हैं? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, व्यवस्थित वर्ण समूह को वर्णमाला कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, का और खा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से उच्चारण के आधार पर मूर्धन्य व्यंजन बताइए कौन कौन से हैं? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, डा और ढा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, का और गा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में नवीन निम्नलिखित शब्दों में से नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, ख और ग।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा घोष वर्ण है? ऑप्शन नंबर सी, माँ। माँ जो है घोष वर्ण है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक वर्ण व्यंजन नहीं है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, उ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि ओष्ठ्य नहीं है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, ता जो है वो ओष्ठ नहीं है। बाकी पा, बा, मा ये सारे वर्ड जो है ओष्ठ है। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी मानी गई है? तो बावन मानी गई है दोस्तों। सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से नासिक व्यंजन कौन सा है? तो ऑप्शंस हैं दोस्तों, ये ऑप्शन यहाँ पे दोस्तों इसका यहाँ पे इया है, इया, आ, गा और जा। तो सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, इया जो है वो नासिक व्यंजन है। अगला प्रश्न है ऑप्शन, अगला प्रश्न है ए ए वर्ण क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों ये जो है ए और ए जो है ये कहलाते हैं, इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, कंठ तालव्य कहलाते हैं। निम्नलिखित में से किसे हिंदी की मानक वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया? तो ऑप्शन नंबर सी, श्री को जो है मानक वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द के द्वित्व व्यंजन हैं? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, दिल्ली। डबल ला है दोस्तों इसमें। अगला प्रश्न है, शा, सा, सा, हा कौन से व्यंजन कहलाते हैं? तो दोस्तों ऊष्म संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, छ ध्वनि किस स्वर के अंतर्गत आती है? तो सही उत्तर होगा दोस्तों संयुक्त वर्ण के अंतर्गत आती है। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, हिंदी शब्दकोश में क्षा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, का वर्ण के बाद आता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, जा धन या के संयोग से बना है। दोस्तों यहाँ बीच में सारे ऑप्शंस में प्लस का निशान है, तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, जा धन या। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, सा जो है वो अघोष वर्ण है। अगला अगला प्रश्न है, घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, कंठ।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, ज्ञा जो है वो संयुक्त व्यंजन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? तो सही उत्तर होगा दोस्तों option number option number D, टा जो है वो दंत्य नहीं है। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों सही उत्तर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी, तैंतीस। क्ष वर्ण किसके योग से बनता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, का धन सा के योग से बनता है। अगला प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला के स्वरों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ग्यारह है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर नहीं है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, जा जो है वो स्वर नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा टा वर्ग का नहीं है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, घा जो है वो टा वर्ग में नहीं है। अगला प्रश्न है, हिंदी वर्ण हिंदी वर्णमाला में कितने वर्ण हैं? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों बी, ऑप्शन नंबर बी, बावन वर्ण हैं हिंदी वर्णमाला में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा पश्च स्वर है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, आ जो है वो पश्च स्वर है। अगला प्रश्न है, खड़ी पाई वाले व्यंजनों का संयुक्त रूप से कैसे बनाया जाता है, कैसे बनाया जाना चाहिए? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, खड़ी चौपाई को हटाकर बनाया जाना चाहिए। अगला प्रश्न है, विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों बी, निस्पृह जो है वो विसर्ग स्वर विसर्ग से बना हुआ शब्द है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कौन सा वर्ण स्वर है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, ए जो है वो स्वर है। निम्नलिखित में से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? तो सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, या जो है अंतस्थ व्यंजन है। अगला प्रश्न है, इनमें से ओ का उच्चारण स्थल कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कंठ और ओष्ठ। अगला प्रश्न है, चा और क्ष वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, तालु है। चा और छा वर्ण का उच्चारण स्थान तालु है।
अगला प्रश्न है, का, गा, जा, फा ध्वनियाँ किसकी हैं? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, अरबी फारसी की हैं ये। अगला प्रश्न है, तालव्य व्यंजन है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, चा, छा, जा और झा, ये तालव्य व्यंजन है। अगला प्रश्न है, कौन सा वर्ण घोष नहीं है? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सी जो है वो घोष नहीं है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है दोस्तों, किस शब्द में री स्वर का री स्वर नहीं है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, आज में जो है वो री स्वर नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई कौन सी है? तो ऑप्शन सी, ध्वनि है भाषा की लघुत्तम सार्थक सार्थक लघुत्तम इकाई। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा व्यंजन अल्प प्राण है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, चा जो है वो अल्प प्राण है, अल्प प्राण है। अगला और अंतिम प्रश्न है दोस्तों, इनमें से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है? तो सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, या जो है स्पर्श व्यंजन नहीं है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।